हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल SCHOOL MATHS SIR में। तो कैसे हैं आप सब? चलिए हम 10th class की NCERT MATHS पढ़ रहे हैं, जिसका कि हमने चैप्टर नंबर 6 स्टार्ट किया था, TRIANGLE. ठीक है, हम EXERCISE 6.5 देख रहे थे, जिसके कि मैंने क्वेश्चन नंबर 8 तक आपको सॉल्व करा दिए हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आप इसी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। ठीक है, आज की क्लास में आपको क्वेश्चन नंबर 9 एंड क्वेश्चन नंबर 10 सॉल्व कराने वाला हूँ। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि आज के हमारे सवाल क्या हैं। देखिए स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने ये लिखा हुआ है। क्या बोल रहा है? A ladder 10 metre long reaches a window 8 metre above the ground, find the distance of the foot of the ladder from the base of the wall. ठीक है, चूंकि ये जो 6.5 एक्सरसाइज है वो RIGHT ANGLE TRIANGLE पर आधारित है, इसलिए ये जो सवाल है ये भी RIGHT ANGLE TRIANGLE पर ही बेस्ड है। आपको समझ में आ रहा होगा कि एक लैडर है जो 10 मीटर लॉन्ग है, ठीक, एक विंडो जो 8 मीटर ऊंची है, कहाँ से? ग्राउंड से। तो विंडो मान लो ये ग्राउंड लेवल है, यहाँ पर ये ग्राउंड है, इससे 8 मीटर की ऊंचाई, ये 8 मीटर मैंने बना दिया, 8 मीटर ग्राउंड से 8 मीटर की ऊंचाई पर कोई विंडो है। ठीक है, ये दीवार है, इस पे यहाँ पर क्या लगी है? विंडो लगी। अब सीढ़ी कैसे रखते हैं अपन? लैडर मतलब सीढ़ी, इस खिड़की पे अगर आपको चढ़ना है तो आप सीढ़ी कैसे रखोगे? अब ग्राउंड से, जमीन से सीढ़ी ऐसे रखोगे, एक एंगल बनाते हुए इस तरह, इस तरह से, अभी तो आप सीढ़ी पे पैर रख के ऐसे ऐसे चढ़ सकते हो ऊपर। ठीक है, तो ये क्या हो गई हमारे पास? ये हो गई लैडर, जिसकी डिस्टेंस कितनी है? 10 मीटर। ठीक है, अब ये क्या है? ये ग्राउंड है, मतलब ये जमीन है, तो ये आपस में क्या होगी? जुड़ी हुई होगी, तो ये हमने मिला दिया। ठीक है, इसको नाम दे दिया ए बी एंड सी। ठीक, ये, ये ग्राउंड के साथ जो दीवार होती है वो ग्राउंड के साथ क्या बनाती है? एकदम सीधी होती है। तो सीधी मतलब कितना एंगल बना रही होती है? 90 डिग्री का। तो इस तरह से एक RIGHT ANGLE TRIANGLE फॉर्म होगा। हमें बताना है क्या? The distance of the foot of the ladder from the base of the wall, मतलब ये जो लैडर सी पॉइंट से रखी हुई है इस दीवार पे, इस दीवार से और ये जो लैडर का जो पॉइंट है, हमें ये डिस्टेंस बताना है कि ये कितनी होगी, मतलब हमें बीसी की वैल्यू बताना है। ठीक है, बहुत आसान है, आप ये सब लिख लेना कि ए बी क्या है, A B is a window. ठीक है, A B is a window मतलब ए विंडो है, ए बी तो लाइन हो गई, 8 मीटर डिस्टेंस है, 8 मीटर डिस्टेंस पर विंडो है एक। ठीक है, ए सी क्या हो जाएगा हमारे पास? ए सी लैडर है जिसकी हाइट कितनी हो जाएगी? 10 मीटर। ये सब आप लिख लेना। ठीक, हमें फाइंड क्या करना है? फाइंड हमें करना है बी सी की वैल्यू, बी सी बराबर हमें बताना कितना आएगा। तो यहाँ RIGHT ANGLE TRIANGLE का कॉन्सेप्ट लग जाएगा। सो RIGHT ANGLE TRIANGLE A B C, In right angle triangle ABC. इसमें आप क्या लगा सकते हो, पाइथागोरस थ्योरम, मतलब हाइपोटेनियस का स्क्वायर 90 के सामने क्या होता है, हाइपोटेनियस होता है। तो A C square is equal to क्या आ जाएगा, A B square plus B C square. A C square मतलब 10 का स्क्वायर, ए बी स्क्वायर मतलब 8 का स्क्वायर और बी सी स्क्वायर मतलब ये हमें फाइंड करना है। ठीक है, आप x भी मान सकते हो तो x की वैल्यू भी फाइंड कर सकते हो। यहाँ पर हो जाएगा 100, ये हो जाएगा 64। बी सी मान लिया हमने x, x square. So x square is equal to 100 यहीं रहेगा, 64 को यहाँ लाओगे तो माइनस में हो जाएगा, ये आएगा 36, ये एक्स स्क्वायर। अब एक्स स्क्वायर से ये स्क्वायर हटेगा तो यहाँ लग जाएगा स्क्वायर रूट। अब ये क्या होता है 36, ये होता है 6 का स्क्वायर, तो 6 का स्क्वायर स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, सो एक्स बराबर क्या आ जाएगा 6। सारी यूनिट मीटर में है तो ये भी काय में आएगा मीटर में, मतलब बी सी या एक्स की वैल्यू कितनी हो गई 6 मीटर। ठीक है, और यही क्या होगी, the distance of the foot of the ladder from the base of the wall. Clear है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 बहुत आसान है, सेम उसी के जैसा क्वेश्चन है, same. A wire attached to a vertical pole of height 18 meter is 24 meter long and has a stake attached to the other end. How far from the base of the pole should the stake be driven so that the wire will be taut? मतलब एक पोल है, ठीक है, एक कोई खंबा लगा हुआ है, तो पोल बना देता हूं मैं, ये मैंने बना दिया पोल, ठीक है, इसकी हाइट कितनी है 18 मीटर, ठीक है, ये वर्टिकल पोल हो गया, इसकी हाइट कितनी है 18 मीटर। अब ये क्या हो रहा है, इसके जो हेड, हेड जो सिरा है, ऊपर वाला जो सिरा है, उसमें से एक वायर लगाया गया, तो ये वायर मैंने खींच दिया। वायर कहाँ तक जा रहा है, जमीन में कोई मतलब टुकड़ा वहाँ पर है, जमीन में है कोई पॉइंट, वहाँ पर उसको वहाँ पर अटैच किया गया, मतलब ये जमीन का हिस्सा है और ये उसके पोल का ऊपर का हिस्सा है, ठीक है। अब ये जमीन से वायर की जो डिस्टेंस है हमें वो बताना है कि कितनी डिस्टेंस ये कवर कर रहे हैं, और इस वायर की डिस्टेंस या हाइट कितनी दी हुई है हमें 24 मीटर, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये हो गया पोल। पोल ऐसे ही लगा होता है, वर्टिकल होता है एकदम सीधा, तो 90 डिग्री का एंगल फॉर्म करता है वो, ठीक। ये वायर है, थोड़ा सा ऐसा लगा होता है, एंगल वाइज लगाया जाता है ये, आपने देखा होगा कई बार खंभों में इस तरह के अर्थिंग के लिए वायर लगा दी जाती है, है ना, तो वो इसी तरह का लगा होता है, उसके सिर से लेके फिर जमीन में दबा दिया जाता है, तो अर्थिंग का एक वायर लगा होता है, ठीक है। वो वायर कितनी डिस्टेंस पे, पोल से कितनी डिस्टेंस पे लगा हुआ है हमें ये बताना है। तो ये वर्टिकल लगा हुआ है, इसका मतलब ये जमीन के साथ क्या बना रहा है, राइट एंगल। ये राइट एंगल का सिंबल हो गया 90 डिग्री, और ये क्या बन गया एक RIGHT ANGLE TRIANGLE. हमें बताना है कि ये जो बीसी है, या आप एक्स भी बोल सकते हो, ये कितना आएगा, ठीक, सेम वही क्वेश्चन है। तो ये सारा डिटेल आप लिख लेना।
ठीक है, कि ए बी क्या है, ए बी एक पोल है जिसकी हाइट कितनी है, 18 मीटर। फिर ए सी क्या है, ए सी एक वायर है, है ना, ए सी इज़ अ वायर और इसकी हाइट कितनी हो जाएगी, 24 मीटर। ठीक है, आपको फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है बी सी की वैल्यू, मतलब एक्स की वैल्यू हमें बताना है। सेम वही क्वेश्चन है। तो फिर आप ले लेना right angle triangle, in right angle triangle A B C, इसमें अगर आप लोगे तो इसमें आप क्या लगा सकते हो, पाइथागोरस थ्योरम। कैसे लगेगा, ये हाइपोटेनियस हो जाएगा, 90 के सामने क्या होता है, hypotenuse. So A C square is equal to क्या आ जाएगा हमारे पास, A B square plus B C square. ठीक है, ये क्या आ गया, पाइथागोरस थ्योरम, है ना। सो ए सी स्क्वायर मतलब 24 का square is equal to A B square मतलब 18 का स्क्वायर और बी सी स्क्वायर मतलब एक्स का स्क्वायर। तो हमें एक्स की वैल्यू चाहिए है, तो एक्स स्क्वायर बराबर 18 को हम यहाँ लेके आएंगे तो ये प्लस से क्या हो जाएगा, माइनस। ठीक है, ये 24 का स्क्वायर माइनस 18 का स्क्वायर। अब इसको दो तरीके से सॉल्व कर सकते हो आप। ठीक, तो मैं आसान तरीका आपको बता रहा हूँ। पहले एक तरीका क्या होता है, 24 का स्क्वायर कर लो, जो आए वो लिखो, माइनस फिर 18 का स्क्वायर कर लो, जो आए उसको लिखो, फिर सब्ट्रैक्ट करके क्या कर लो, आंसर निकालो। लेकिन एक तरीका और होता है, आपने पढ़ा होगा A square minus B square, ऐसा एक फॉर्मूला पढ़ा है ना आपने। क्या होता है, वो होता है ए माइनस बी और होता है ए प्लस बी। तो हम ये फॉर्मूले का भी अप्लाई कर सकते हैं, A square minus B square मतलब एक बार 24 प्लस 18 और इंटू में एक बार 24 माइनस 18। ठीक है, कितना हो जाएगा, आठ चार बारह और हो जाएगा 42 और इंटू 24 में से 18 गया 6 बचेगा। अब आप क्या लिख सकते हो, इसको सिक्स इंटू सेवन लिख सकते हो और इंटू में 6। सो एक्स स्क्वायर बराबर हमारे पास क्या आ गया, तो अगर ऐसा लिख दें फाइनली क्या जाएगा, 6 का स्क्वायर, देखो 6 दो बार है तो 6 का स्क्वायर और इंटू सेवन। सो एक्स बराबर जब निकालोगे वैल्यू तो क्या जाएगी, अंडर रूट के अंदर सिक्स स्क्वायर इंटू सेवन। तो ये स्क्वायर से ये स्क्वायर रूट कट जाएगा तो 6 बाहर आ जाएगा रूट के और 7 अंदर रहेगा, तो सिक्स रूट सेवन ये हमारे पास आएगा। मतलब ये जो पोल है उससे कितनी डिस्टेंस पर वायर लगा हुआ है, बीसी बराबर एक्स बराबर कितना आएगा, सिक्स अंडर रूट सेवन मीटर, इतनी डिस्टेंस पर वायर लगा हुआ है। क्लियर है आगे समझ में? दोनों ही सवाल बहुत आसान है, पर फिर भी अगर आपको लग रहा है कहीं पर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। So thanks for watching, for more update please like share and subscribe.